जै मातादी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ रविवार की पौराणिक व्रत कथा और ये व्रत कथा इस प्रकार है प्राचेन काल में एक बुढिया रहती थी वह निमेत रूप से रविवार का व्रत करती थी रविवार के दिन सूर्यादे से पहले उठकर बुढि से लिपती और स्वच करती उसके बाद सूरे भगवान की पुजा करते वे रभीबार वरत कथा सुनकर सूरे भगवान का भोग लगा कर दिल में एक समय भूचन करती सूरे भगवान की अनुकंपा से बुढ़िया को किसी प्रकार की चिंता एवं कस्ट नहीं था दिरे दिर उसका घर धान धान से भर रहा था उस बुढ़िया को सुखी होते देख उसकी पडोसन उससे जलने लगी बुढ़िया के कोई गाए नहीं पाल रखी थी आते वे अपनी पडोसन के आंगन से बंधी गाए का गोबर लाती थी पडोसन ने कुछ सोचकर अपनी गाए को घर के भीतर बान दिया विवार को गोब और ना मिलने से बुढ़िया अपना आंगन लीप नहीं सकी आंगन ना लीप पाने के कारण उस बुढ़िया ने सुरे भगवान को भोग नहीं लगाया और उस दिन स्वैम भी भूचन नहीं किया सुरिया सोने पर बुढिया भूकी 85 सो गई प्राते काल सुरेदे से पूर उस बुढिया की आँख खुली तो भै अपने घर के आंगन में एक सुन्दर गाय और बच्डे को देखकर हैरान हो गई गाय को आंगन में बान कर उसने जल्दी से उसे चारा खिलाया परोसन ने उस बुढिया के आंगन में बंधी सुन्दर गाय और बच्डे को देखा तो भै उससे और अधिक जलने लगी तभी गाय ने सोने का गोवर किया गोवर को देखते ही परोसन की आँखें फटी की फटी रह गई परोसन ने उस बुढिया को आसपास ना पाकर तुरंद उस गोवर को उठाया और अपने घर ले गई तथा अपनी गाय का गोवर वहां रखाई सोने के गोवर से परोसन कुछ ही दिनों में धनवान हो गई गाय प्रते दिन सुर्यदे से पूर सोने का गोवर किया करती थी और बुडिया के उठने के पहले ही परोसन उस गोवर को उठा कर ले जाती थी बहुत दिनों तक बुडिया को सोने के गोवर के बारे में कुछ भी पता नहीं चला बुडिया पहले की तरह हर अभिवार को भगवान सूरिय देव की वरत करती और कथा सुनती रही लेकिन सूरिय भगवान को जब परोसन की चालाकी का पता लगा तो उन्होंने तेज आंधी चलाई आंधी का प्रपॉफ देकर बुडिया के गाय को घर के भीतर बांग दिया सुबह उटकर बुडिया ने सुने का गोवर देखा तो उसे आश्चर हुआ उस दिन के बाद से बुडिया गाय को घर के भीतर ही बांगने लगी सोने के गोवर से बुढ़िया कुछ ही दिनों में धन्वान हो गई उस बुढ़िया के धनी होने से पड़ोसन बुरी तरह जल बुनकर राक हो गई और उसने अपने पती को समझा बुजा कर उसे नगर की राजा के पास भीर दिया सुन्दर गाई को देकर राजा बहुत खुश हुआ सुबह जब राजा ने सोने का गाई का गोवर देखा तो उसे आश्चरे का ठिकाना ना रहा राजा ने बुढ़िया से गाई और बचड़ा चेन लिया जिससे बुढ़िया की सिती फिर सिद्दाइनिया हो गई बुढ़िया ने दुखी बुढ़िया दुखी होकर सुर्य देव से प्रात्ना की सुरे भगवान को भूखी प्यासी बुढ़िया पर करुण आ गई उसी राद सूरी भगवान ने राजा को स्वपन में कहा राजन बुढिया की गाय वो बचड़ा तुरंत लोटा दो नहीं तो तुम पर विपत्यों का पहाड तूट पड़ेगा तुम्हारा महलना सो जाएगा सूरी भगवान के स्वपन से बुरी तरह से भेवीत राजा ने प्राते उड़ते ही गाय और बचड़ा बुढिया को लटा दिया राजा ने बहुत सारा धन दे कर बुढिया से अपनी गल्ति की शयमा मांगी राजा ने पर्वसन और उसके पती को दंड दिया फिर राजा ने पूर्य राज में घोशना कराए कि सभी इस्तरी पूरुष रविवार का व्रत किया करें रविवार का व्रत करने से सभी लोगों की घर धन धानने से भर गए राजे में चार और खुशाली छाग